आज हम बात करेंगे टॉप 5 अपकमिंग मोबाइल्स की जो लॉंच होंगे 2023 में तो दोस्तों इस वीडियो को लास तक देखिए उम्मीदे वीडिया आपको पसंद आएगा हमारी लिस्ट पे नमबर वन पे आता है नोक्या N73 5G यह मोबाइल आता है Android V13 पर चलिए आते हैं इसके डिस्प्ले की तरफ 6.9 इंच का Full HD Super AMOLED डिस्प्ले है जिसके स्क्रीन को स्मूथ करेगा 120Hz का रिफ्रेश रेट और यह सुभी को पावर देगा Snapdragon का Adigen 2 प्रोसेसर अब बात करते हैं इसके कैमरा की तो इसमें 4 रियर कैमरा है 200 प्लेस 12 प्लेस 8 प्लेस 2 मेगा पिक्सल का और फ्रेंट कैमरा इसमें 32 मेगा पिक्सल का यह मोबाइल आता है 12GB RAM 256GB इंटरनेल स्टोरेज के साथ 1TB आप इसको SD कार्ट के साथ यूज़ कर सकते हैं इन सुभी को अन रखने के लिए इसमें 6000 की बड़ी बैटरी दी गई है जिसको चार्ज करेगा 120 वाट का फास्ट चार्जर अब बात करते हैं इसके प्राइस की तो इसके एक्सपेक्टेट प्राइस है 50,000 रुपे अब बात करें इसके लाँच टेट की तो इसके एक्सपेक्टेट लाँच टेट है 25 जनवरी 2023 हमारी लिस्ट पे नमबर 2 पे आता है Xiaomi Mix 5 Pro 5G ये मुबाल आता है Android V13 पर चलिए आते हैं इसके डिस्पले की तरफ 6.73 इंच का Full HD Super AMOLED डिस्पले है जिसके स्क्रीन को स्मूथ करेगा 120 हर्ट का रिफ्रेशेट और ये सोभी को बावर देगा Snapdragon का एट जन टू प्रोसेसर अब बात करते हैं इसके कैमरा की तो इसमें ट्रिपर रियर कैमरा सेटप है 108 प्लिस 48 प्लिस 48 मेगा पिक्सल का और फ्रेंड कैमरा इसमें 48 मेगा पिक्सल का ये मुबाल आता है 12 GB RAM 256 GB इंटरिज के साथ बड़ेश डिकार्ट का सबूट आपको इसमें नहीं मिलेगा इन सुबे को रखने के लिए इसमें 5000 की बड़ी बैटरी दी गई है जिसको चार्ज करेगा 120 वाट का फास चारजर अब बात करते हैं इसके प्राइस की तो इसके एकस्पेक्टेट प्राइस है 50,000 रुपे अब बात करें इसके लांच डिट की तो इसके एकस्पेक्टेट लांच डिट है 19 जनवरी 2023 तेविस हमारी लिष्ट पे नमबर 3 पे आता है Samsung Galaxy S23 Ultra 5G ये मोबाल आता है Android V13 पर चलिए आते हैं इसके डिस्पले की दरफ 6.8 इंच का Full HD Dynamic AMOLED डिस्पले है जिसकी स्क्रीन को स्मूथ करेगा 120Hz का रिफ्रेसेट और ये सुबे को पावर देगा Snapdragon का एड़िजन टूब प्रोस ये मोबाल आता है 12GB RAM, 256GB internal storage के साथ 1TB app इसको SDGuard के साथ योज़ कर सकते हैं इन सबी को अन रखने के लिए इसमें 5000 की बड़ी बैटरी दी गई है जिसको चार्ज करेगा 45W का Fast Charger अब बात करते हैं इसके प्राइस की तो इसके expected price है एक लाग रुपे अब बात करें इसके launch date की तो इसके expected launch date है 27 January 2023 हमारी list पे नमबर 4 पे आता है Nubia Z50 ये मोबाल आता है Android B13 पर चलिए आते हैं इसके डिस्पले की तरफ 6.73 इंच का Full HD AMOLED डिस्पले है जिसकी screen को smooth करेगा 165Hz का refresh rate और ये सबी को power देगा Snapdragon का इडजन टू प्रोसेसर अब बात करते हैं इसके camera की त front camera इसमें 32MP का ये मोबाल आता है 8GB RAM 118GB internal storage के साथ but SD card का support आपको इसमें नहीं मिलेगा इन सो भी गौन लगने के लिए इसमें 5080 की बैटरी दी गई है जिसको charge करेगा 120W का fast charger अब बात करते हैं इसके price की तो इसके expected price है 55,000 रुपे अब बात करें इसके launch date की तो इसके expected launch date है 17 जनवरी 2023 हमारी लिष्ट पे नमबर 5 पे आता है Asus ROG Phone 7 ये मोबाल आता है Android V13 पर चलिए आते हैं इसके display की तरफ 6.85 इंच का full HD AMOLED डिस्पले है जिसकी screen को smooth करेगा 165 Hz का refresh rate और इन सभी को power देगा Snapdragon का 8 Gen 2 processor अब बात करते हैं इसके camera की तो इसमें triple rear camera setup है 64, 12, 12, 8MP का और front camera इसमें 32 MP का ये मोबाल आता है 16 GB RAM 256 GB internal storage के साथ बड़ स्टी गार्ट का जबोर आपको उसमें नहीं मिलेगा इन सभी को on रखने के लिए इसमें 6,100 की battery दी गई है जिसको charge करेगा 120 Watt का fast charger अब बात करते हैं इसके price की तो इसके expected price है 70,000 रुपे अब बात करें इसके launch date की त इसके expected launch date है 27 जन्वरी 2023 तो दोस्त नहीं थे top 5 upcoming mobiles जो launch होंगे 2023 में उम्मी देविड आपको पसंद आओगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए और subscribe कीजिए और bell icon को दबाना बिल्कुल ना भूले नीचे comment ज़रूर करें झांक्स पर वाचिए और रहले प्रिचिए और ताम